दोस्तों नमस्कार, मैं प्रवीण prakritik Gaon से आप सभी का स्वागत करता हूं। दोस्तों कैसी हमारी फैमिली, आशा करते हैं ईश्वर की कृपा से सभी की fish farming अच्छी चल रही होगी, सब लोग स्वस्थ होंगे, बहुत अच्छे तरीके से जो है machali palan कर रहे होंगे। दोस्तों हमारे यूपी नॉर्थ, यूपी ईस्ट हर जगह जो है Mansoon अब आने वाला है। इवन हमारे पूरे भारत में मैक्सिमम जगह Mansoon आ गया है, मैक्सिमम जगह और कुछ कुछ जगहों पर जो है Mansoon आने वाला है। तो दोस्तों Mansoon आने से पहले कुछ कुछ पॉइंट्स हैं जिसे हमें ध्यान देना चाहिए ताकि हमें जब भी तेज़ बारिश हो हमको कोई fish farming करने में, machali palan करने में कोई भी दिक्कत ना, कोई भी परेशानियाँ ना आए। तो कुछ पॉइंट्स है दोस्तों जिसे आप भी इंश्योर कर लीजिए कि आपकी तैयारी Mansoon के लिए हो चुकी है कि नहीं हुई है। तो कुछ पॉइंट्स है जिसको आपके ऊपर आप साझा करने जा रहा हूँ, आप भी ज़रूर चेक करिएगा इससे। दोस्तों सबसे पहली चीज़ बरसात के मौसम में क्या दिक्कत होता है, पानी का। जैसे आप देखते हैं कि आपका जो तालाब है, आपने पाँच छः फीट पानी जो है मेंटेन करके चलते हैं। अगर मान लीजिए आपके बारिश लगातार होने लगी, दो दिन तीन दिन तक लगातार बारिश हुई, तो उसमें क्या होता है कि आपके तालाब के पानी का लेवल बढ़ जाता है। छः फीट अगर पानी है तो तीन फीट, दो से तीन फीट आपका पानी बढ़ना ही बढ़ना है। तो आपके तालाब में कुल टोटल आठ से नौ फीट पानी हो जाएगा। उसमें क्या होता है कि जब पानी ओवर होने लगता है तो क्या होता है कि आपके जो तालाब का मेड़ है, जो भीटा है, जहाँ पर कमज़ोर होगा वहाँ से टूट जाएगा। दोस्तों Mansoon और बरसात आने से पहले आप ये इस चीज़ का इंश्योर कर लीजिए, कहीं पे आपके भीटे पर दरारें हैं या फिर जो है मैक्सिमम आप मछलियों को डालते हैं तो वो भीटे काट देती हैं। तो अगर कहीं पे आपका भीटा या मेड़ जो है जर्जर है आपके तालाब का, तो उसको आप सही करवा लीजिए, एक लेबर लगवाइए। और बहुत ही छोटा काम है, लेकिन जब नुकसानी हो जाती है तो ये चीज़ बहुत बड़ी लगने लगती है। तो Mansoon बरसात का भी इनिशियल स्टेज चल रहा है, आप जो है अभी से उसको सही करवा लीजिए। जहाँ पर अगर आपका मेड़ जर्जर हो, तालाब का जो है भीटा है जर्जर हो, तो आप उसको अभी से रिपेयर करवा लीजिए। दोस्तों दूसरी चीज़ क्या है, आप जो है बरसात के दिनों में कोशिश करिए, वैसे तो आप हमेशा पानी ऊपर से ही गिराते हैं तो वो इनलेट दे रहे हैं, लेकिन अगर जब भी आपके तालाब का पानी ओवरफ्लो होने लगे उससे बचाने के लिए आप एक आउटलेट पाइप का व्यवस्था करवाइए। दोस्तों अगर आप बारिश तेज़ हो गई, आपका पानी ओवरफ्लो करने लगेगा तो तालाब से तो आपकी पूरी मछलियाँ बह जाएंगी। किसी किसी एरिया में बाढ़ आ जाती है तो तालाब में पूरा पानी आ जाएगा, तो मछलियाँ बहने लगेंगी। तो इसीलिए उससे बचने के लिए आप एक आउटलेट, मतलब एक ऊपर से एक जो है बाहरी पाइप का एक प्रबंध करिए, ताकि पानी निकलने के लिए अगर आपके तालाब में एक लेवल से ज़्यादा पानी हो जाता है तो उस पाइप से निकले। क्यों? उस पाइप में आप जाली लगा देंगे ताकि मछलियाँ नहीं जाएंगी और पानी सिर्फ और सिर्फ बाहर निकलेगा। तो एक आउटलेट पाइप की व्यवस्था ज़रूर करिए Mansoon आने से पहले। दोस्तों अगली चीज़ क्या है कि आप अपने तालाब में बहुत से किसान भाइयों के फार्म तक जो है रोड अच्छी नहीं होती। आप जो है बहुत से, वैसे तो हमेशा अपने फार्म पर एक अच्छी रोड होनी चाहिए, तभी आप एक सफल मछली पालक बन पाएंगे। लेकिन कुछ किसान भाइयों को कुछ मजबूरियां होती हैं, कुछ लोगों को पैसे का अभाव होता है, कुछ लोगों के साथ और दूसरी मजबूरियां हैं, तो जो है उसकी वजह से रोड प्रॉपर नहीं होती। तो दोस्तों आप सभी लोग से रिकमेंड करता हूं कि आप पहले से ही मछलियों का दाना मंगवा करके अपने फार्म पर रख लीजिए इकट्ठा एक, एक डेढ़ महीने दो महीने का। दोस्तों इससे क्या होगा कि आपको बरसात के समय में परेशानियां नहीं होंगी, तुरंत दाना निकालेंगे, तुरंत छींट देंगे अपनी मछलियों को। दोस्तों जिनके पास रोड भी है उनको भी जो है स्टॉक करके जो है दाने रख लेने चाहिए। क्यों? क्योंकि बारिश के समय में मैक्सिमम क्या होता है कि आपका दाना भीगने लगेगा, भीग जाएगा, कहीं से पानी चला जाएगा तो नुकसानी होने लगती है। आप अभी से ही उसको अच्छे से अपने फार्म के अंदर रखवा देंगे तो कोई दिक्कत नहीं होगी, आपका दाना बहुत अच्छे तरीके से रखा रहेगा। तो दोस्तों अगली चीज़ क्या है, दाना रखवा लीजिए। उसके बाद कुछ जो प्राकृतिक दवाइयाँ हैं, जैसे नमक हो गया, फिटकिरी हो गया, चूना हो गया, पोटेशियम परमैंगनेट हो गया, ये सब चीज़ें Mansoon आने से पहले, बरसात होने से पहले आप रखवा लीजिए। दोस्तों ये सब नेचुरल दवाइयाँ हैं, आप कोशिश करिए कि जब आखिरी स्टेज में हो तभी आप जो है दवाइयों का यूज करिए, नहीं तो जो प्राकृतिक दवाइयाँ, जो घरेलू दवाइयाँ हैं, आप उसको कोशिश करिए कि मैक्सिमम से मैक्सिमम रोग आपके इसी से दूर हो जाएं। तो दोस्तों आप इन सब चीज़ों को अपने फार्म पर रख लीजिए, क्योंकि तेज़ बारिश होने लगेगी। अभी आप देखेंगे कि आपका पानी जो है बहुत ज़्यादा मटमैला हो गया है। अगर आपके पास फार्म पर फिटकिरी है, तुरंत फिटकिरी डाल दीजिए, आपका पानी बिल्कुल सही हो जाएगा। तो ये सब घरेलू दवाइयाँ हैं, इसको आप हमेशा फार्म पे रखना चाहिए। अगर नहीं है तो बरसात के दिनों में इनका बहुत यूज होता है। ऐसे चूना है, आप चूना है आपके फार्म पर 100 से 125 किलो पर एकड़ के हिसाब से आप चूना फेंकवा दीजिए तालाब में। दोस्तों कभी भी मौसम चेंज हो रहा हो, आप मछली के लिए जाल चलवा रहे हों या फिर आप देख रहे हों कि आप जो है अलग से बच्चा डलवा रहे हो या मछली मरवा रहे हो, नमक रखे रहिए। 50 किलो नमक पर एकड़ के हिसाब से बरसात के दिनों में फेंक दीजिए। तो इससे क्या होगा कि आपकी जो है Water बॉडी अच्छे से रहेगी, पानी अच्छे से रहेगा, मछलियाँ स्वस्थ रहेंगी। दोस्तों ऐसे ही छोटे-छोटे टिप्स के लिए आप हमसे जुड़े रहिएगा, हम हर एक मौसम के रिगार्डिंग आपको एक-एक टिप्स बताते चलेंगे। बहुत बहुत धन्यवाद। अगर आप नए हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, ताकि छोटी सी छोटी जानकारियाँ हर समय के अनुसार हम आपको बताते चलें। बहुत बहुत धन्यवाद आपका।